हेलो और वेलकम टू फुटफ़इट जहां पर मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी टेस्टी रेसिपी और आज की हमारी सूपर टेस्टी रेसिपी है राइस निपट्टू या फिर इसको राइस पापड़ी आप बोल सकते हैं इने पट्टू यह साउथ में साउथ की एक फेमस रेसिपी है काफी पसंद थी मुझे जब मैं बैंगलोर में रहती थी और अभी भी मजब जाती थी घर पे लेकर आती थी तो काफी टेस्टी लगते हैं यह खाने में तो जटपट मैंने इसको बनाया और ट्राइ करा तो आप भी ऐसे बना कर देखें बहुत ज्या तेल हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको बोईल आने देंगे धक देंगे हम इसको और बोईल आने देंगे तब तक हमेंसे गरम करना है तो बस इसको बोईल आ गया है तो हम कर देंगी गैस फ्लेम ओफ और गैस बंद करने के बाद हम इसमें डालेंगे एक कप काटा मैं यूज कर रही हूं आप ज्यादा बनाना चाह रहे हैं तो जितनी क्वेंटिटी आप राइस फ्लार ले रहे हैं उतना ही क्वेंटिटी में पानी लें और बैस इसको अच्छे से मिक्स करके हम थोड़ी देर के लिए धककर छोड़ देंगे पांसे साथ मिनट हम इसक कर लेगा इतनी दिर में तो यह देखिए पांसे साथ मिनट हो चुके हैं हलका यह फूल चुका है अब हम इसको एक बॉल में ट्रांसफर कर लेंगे और इसमें डाल दूंगी मैं एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स एक चम्मच ही मैं डालूंग इसमे सेसमे सीड्स यानि कि कि अगर आहिको अगर चाहें तो इसमें चना डालाूं आती है रोस्टेद वाली वह भी डाल सकते हैं और अपने त्यासियरगे तो यह एक safe दिल त्यार करेंगे यह हलका गरम है भी भी तो आपको उतना गरम रहना चाहिए जितना कि अच्छे सी इसका डो बन सके अधरवाइस ठंडा हो जाएगा तो इसका डो नहीं बन पाएगा ठंसे तो आप गरम में ही इसको तयार करें अगर चिपक रहा है तो थोड़ा सा तेल अपने हाथों पे लग थोड़ा सा केरफुली आपको बहुत हलके हाथों से इसकी पापड़ी बनानी पड़ेगी और इस तरीके से हम छोटी छोटी लोईयां बना लेंगे इसकी जितनी साइज की हमें बनानी है पापड़ी उसी साइज से हम लोईयां बना लेंगे इसकी और बस इसके क्या करेंग अब एक लोई लेंगे और इसका पेड़ा बनाके यहां पे मैंने थोड़ी सी मैदा ली है आप चाहें तो राइस फ्लार भी यूज कर सकते हैं मैं मैदा यूज कर रही हूँ तो बैस इस तरीके से इसका पेड़ा बनाएं थोड़ी सी मैदा लगाएं और बहुत ही हलके हाथ स इसको बेलना है आपको अगर एकदम से आप जोर लगा देंगे तो यह तूट जाएगी और चिपक जाएगी बेलन के ही तो आपको बहुत धीरे-धीरे बहुत केरफुली इसको बनाना है तो यह देखिए एक पापड हमारा तेयार हो चुका है एक्चली यह पापड नहीं है लाइक हम सुखाएंगे नहीं इसको डायरेक्ट फ्राइ करेंगे और पापड की जैसा नहीं बनेगा यह मठ्री जैसा बनेगा तो यह देखिए हम दूसरा भी बना लेते हैं इसी तरीके से तो किनारों से यह थोड़ा सा फट रहा है क्योंकि चावल का अटा जो है वो थोड़ा सा डेलिकेट होता है बस इसी तरीके से हम सारी मठ्रियों को तयार कर लेंगे यह देखिए हमने बेल ली हैं कोई छोटी हैं कुछ बड़ी हैं डोग्या कोडिंग यह हो गया था अब हम तेल गरब कर लेंगे और इसको हम फ्राइ करेंगे मेडियम टू हाइफ लेम पर भी कर सकते हो आप बट केरफूल रहें थोड़ा सा इसको सावधानी से करें और यह क्योंकि यह डेलिकेट है तो एकदम से ना पलतें इसको थोड़ा से इनको कुरकुरा होने दें उसके बारिश का मौसम हो चाय हो और मठरी हो तो और क्या चाहिए किसी को तो जरूर ट्राइ करना है इस मौन्सून रेसिपी में रहे हूं आपके लिए खुब सारी डिफेर्ट डिफेर्ट तो आप ट्राइ करें इनको बनाएं रोज और खाएं और बारिश का आनंद ले यह बिना दात वाला इंसान भी खा सकता है इतनी कुरकुरी क्रिस्पी बनी है आप देख सकते हैं एक दम से टूट गई है तो ज़रूर ट्राइब करें इसे अच्छे लगी तो फ्लीज लाइक करें वीडियो को शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सारे दोस्तों को शेर जरूर करना है थैंक यू फो वाचिंग मैं वीडियो